बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस नई लाइव सेशन में। आज हम देखेंगे class 11th का Political Science जो सब्जेक्ट है, ठीक है, उसी से संबंधित most important MCQ question answer की एक मेगा सीरीज़ हमने स्टार्ट की है, जिसमें आपके टर्म वन के लिए 200 प्लस MCQ question answer हम करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली आपके टर्म वन में छः चैप्टर आ रहे हैं, तो छः चैप्टर से 200 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैंने छाटे हैं, चैप्टर वाइज होंगे ये, ठीक है। और ये उसी सीरीज़ का एपिसोड नंबर है एक, यानी कि छः एपिसोड टोटल आएंगे और यह एपिसोड नंबर वन। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट करते हुए क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ते हैं। Telegram group, Instagram account, Twitter handle और Facebook पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अब वहाँ से हमें यहाँ पर ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि इन अकाउंट्स पे मैं आपको छोटी-छोटी Updates देता रहता हूँ। बात करते हैं बच्चों इस वीडियो के सबसे पहले प्रश्न की। सबसे पहला प्रश्न है, संविधान की कौन सी परिभाषा इनमें से सही नहीं है? ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट है, संविधान में कोई भी कुछ भी संशोधन कर सकता है। सेकंड, संविधान एक लिखित दस्तावेज होता है जिसमें सरकार के गठन और उसकी शक्तियों के बारे में लिखा होता है। तीसरा, किसी भी देश का संविधान उस देश की राजनीतिक व्यवस्था, न्याय व्यवस्था और नागरिकों के हितों की रक्षा करने का एक मूल ढांचा होता है। चौथा है, जितना शक्तिशाली संविधान होगा उतना ही शक्तिशाली देश भी होगा। तो इसमें से option second, third and fourth ये तो राइट आंसर है, लेकिन इसका जो रॉन्ग आंसर है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है। संविधान में कोई भी कुछ भी संशोधन कर सकता है, ये गलत है, क्योंकि संविधान में सिर्फ संसद ही बहुमत और विशेष बहुमत के आधार पर इसमें संशोधन कर सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सेकंड, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? ठीक है, आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 325, संविधान की प्रस्तावना, मौलिक अधिकार या फिर मौलिक कर्तव्यों को। तो संविधान की जो आत्मा है वो संविधान की प्रस्तावना को कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड, संविधान की रीढ़ की हड्डी किसे कहते हैं? ठीक है, अभी आत्मा था, अब है रीढ़ की हड्डी। आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 22, 14, 19 या फिर 368। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, अनुच्छेद 19 को संविधान की रीढ़ की हड्डी कहते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर है फोर, भारतीय संविधान का जो स्वरूप है वो कैसा है? कठोर, लचीला, इन दोनों में से कोई नहीं, या फिर कठोर एवं लचीलेपन का मिश्रण। तो भारतीय संविधान कई मामलों में कठोर भी है तो कई मामलों में लचीला भी है। तो इस तरह से भारतीय संविधान जो है वो कठोर एवं लचीलेपन का मिश्रण है। ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन नंबर है फाइव, भारतीय संविधान को बनने में कुल कितना समय लगा? ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन, ऑप्शन सेकंड दो साल ग्यारह महीने सोलह दिन, ऑप्शन थर्ड दो साल दस महीने अठारह दिन, ऑप्शन फोर्थ दो साल दस महीने सोलह दिन। तो भारतीय संविधान को बनने में जो कुल कितना समय लगा था वो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन नंबर है सिक्स, भारतीय संविधान में, ठीक है, ये पूछा जा रहा है कि वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद, भाग और अनुसूचियां हैं। वर्तमान की बात की जा रही है। ऑप्शन फर्स्ट है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, आठ अनुसूचियां हैं और बाईस भाग हैं। ऑप्शन सेकंड है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूचियां, पच्चीस भाग। ऑप्शन थर्ड है तीन सौ छियानवे अनुच्छेद, बारह बारह अनुसूचियां और बाईस भाग। अनु और ऑप्शन फोर्थ है तीन सौ निन्यानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और पच्चीस भाग। तो देखिए सबसे पहले तो वर्तमान की अगर हम बात करें तो वर्तमान में इसमें है संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बारह बारह अनुसूची हैं और पच्चीस भाग हैं। ये हो गया वर्तमान के संदर्भ में। अगर ये पूछा जाता कि भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद, भाग, अनुसूचियाँ थीं, ठीक है, तो मतलब जब ये बना था तो उसके संदर्भ में ऑप्शन फर्स्ट सही होता तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियाँ और बाईस भाग। ठीक है, अगर ये जब संविधान बना था उस समय के अंतराल में पूछा जाता। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान का कार्य इनमें से नहीं है? ऑप्शन फर्स्ट, यह नागरिकों के अधिकारों की गारंटी देता है, राइट है। ऑप्शन सेकंड, यह सरकार की विभिन्न शाखाओं के लिए शक्ति के विभिन्न क्षेत्रों को चिन्हित भी करता है, राइट है। ऑप्शन थर्ड है, यह सुनिश्चित करता है कि अच्छे लोग सत्ता में आए। ऑप्शन फोर्थ है, कुछ साझा मूल्यों को अभिव्यक्ति भी देता है। तो इसमें से जो संविधान का कार्य नहीं है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, कि यह सुनिश्चित करता है सत्ता में अच्छे लोग आए। क्योंकि देखिए संविधान जो है उसने अपने तरीके से नियम तो बना दिए, जब लोग इस नियम का पालन करेंगे तो उसमें अच्छे लोग भी आ सकते हैं, बुरे लोग भी आ सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए संविधान का कार्य ये नहीं है कि वो ये सुनिश्चित करे कि सत्ता में अच्छे लोग आएँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर एट है, किस देश के पास, देखिए अब यहाँ पे जो बॉक्स है उससे संबंधित प्रश्न है ये वाला, किस देश के पास दस्तावेजों और निर्णयों की एक श्रृंख लंबी श्रृंखला है जिसे सामूहिक रूप से संविधान कहा जाता है? ठीक है।
ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका अफ्रीका, इराक, ईरान या फिर ऑप्शन नंबर है फोर्थ इंग्लैंड। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ इंग्लैंड। ठीक है, कि दस्तावेजों और निर्णयों की एक लंबी श्रृंखला है जिसे सामूहिक रूप से संविधान कहते हैं, उस देश का नाम है इंग्लैंड। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, एक सफल संविधान जो होता है उसकी मुख्य विशेषता क्या होती है? ठीक है, मुख्य विशेषता पूछी जा रही है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट, प्रत्येक व्यक्ति को संविधान के जो प्रावधान है उनको आदर करने के लिए कोई ना कोई कारण अवश्य देता है। सेकंड, प्रत्येक व्यक्ति को संविधान के प्रावधानों का पालन करना आवश्यक है। थर्ड, प्रत्येक व्यक्ति के अधिकारों की यह रक्षा करता है। ऑप्शन फोर्थ, उपरोक्त सभी। तो देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है एक सफल संविधान की क्या विशेषता है। तो सफल संविधान की जो विशेषता है वो ये है कि प्रत्येक व्यक्ति को संविधान के प्रावधानों को आदर करने के लिए कोई ना कोई कारण उस व्यक्ति को अवश्य देना होता है। ठीक है, हालांकि कथन ये दूसरा और तीसरा भी सही है, ठीक है, लेकिन जो सफल संविधान की अगर विशेषता पूछी जाएगी तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है टेन। अब यहाँ पे आपके तीन चार प्रश्न एक साथ कंप्लीट होंगे। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर है टेन, यहाँ पे पूछा जा रहा है संविधान के बारे में कौन सा कथन गलत है। ऑप्शन फर्स्ट, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान को 26 जनवरी 1950 को विधिवत रूप से लागू कर दिया गया। तो देखिए यहाँ पे एक कंप्लीट हो गया कि अंगीकृत कब हुआ, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लागू कब हुआ, 26 जनवरी 1950 को। दूसरा पॉइंट, संविधान लागू करते समय इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थी, राइट। थर्ड है, आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लिया गया है। ऑप्शन नंबर फोर्थ, संविधान को बनने में कुल दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था तथा कुल बैठकें एक सौ पैंसठ हुई थी। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन फोर्थ जो है ये वाला गलत है, इसमें एक पॉइंट जो है वो गलत है, बाकी तो सही है। अब एक पॉइंट वो क्या है, देखिए संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे, ये सही है, लेकिन कुल बैठक एक सौ पैंसठ हुई, ये गलत है। ठीक है, क्योंकि कुल बैठकें एक सौ छियासठ हुई थी, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका रॉन्ग आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है इलेवन, किस देश में सद्दाम हुसैन की सत्ता खत्म होने पर एक नए संविधान की रचना करने में देश के विभिन्न जातीय समूहों में काफ़ी संघर्ष दिखाई दिया? ऐसा कौन सा देश था? ईरान, अमेरिका, इराक या फिर भारत? तो इसका राइट आंसर है इराक। ठीक है, ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर है।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, किसी संविधान की सत्ता मान्य है या नहीं, इस बारे में कौन सा प्रश्न आपको जानना होगा। देखिए क्या कहा जा रहा है, किसी संविधान की सत्ता जो है वो मान्य है या नहीं, इसके बारे में आपको कौन सा प्रश्न जानना होगा। ऑप्शन फर्स्ट, क्या जिन लोगों ने संविधान बनाया था वे विश्वसनीय थे? दूसरा, क्या संविधान यह सुनिश्चित किया गया है कि सूझबूझ के साथ शक्ति को इस प्रकार संगठित किया जाए कि किसी एक समूह के लिए संविधान नष्ट करना आसान ना हो? थर्ड, क्या संविधान लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं का पिटारा है? तो संविधान की सत्ता मान्य है या नहीं है, इस बारे में आपको उपरोक्त सभी प्रश्न जानने होंगे। ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत की संविधान सभा जो थी वो किसके कहने पर बनाई गई थी, किस मिशन के कहने पर बनाई गई थी? Basically cabinet mission, Cripps mission, Wavell plan या फिर ऑगस्ट, ऑगस्टट ऑफर। ठीक है, तो भारत की संविधान सभा जो थी वो कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाई गई थी। अब कैबिनेट मिशन से संबंधित तीन चार प्रश्न होंगे। ऑप्शन नंबर सेकंड है, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कैबिनेट मिशन के अनुसार सीटों को कितने समुदायों में बांटा गया था? ऑप्शन फर्स्ट, तीन मुसलमान सिख रजवाड़ों के अनुपात में बांट दिया गया। ऑप्शन नंबर सेकंड, तीन मुसलमान सिख सामान्य में उनकी जनसंख्या के अनुपात में। ऑप्शन थर्ड, दो मुसलमान और सिख। ऑप्शन फोर्थ, दो मुसलमान और हिंदू। तो कैबिनेट मिशन के अनुसार जो सीटें थी उनको तीन समुदायों में बांटा गया, एक था मुसलमान, दूसरा सिख और तीसरा सामान्य में उनकी जनसंख्या के अनुपात में। ठीक है, तो ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, कैबिनेट मिशन के बारे में कौन सा कथन इनमें से सही नहीं है? ऑप्शन फर्स्ट, ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल द्वारा ब्रिटिश संसद सदस्य एवं मजदूर नेता सर स्टैफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में यह मिशन भारत भेजा गया था। दूसरा, यह मिशन मार्च 1942 में भारत भेजा गया। ऑप्शन थर्ड, पूर्ण रूप से स्वतंत्र पूर्वक चुनाव कैसे कराया जाए, ये इसका उद्देश्य था। या फिर इसका उद्देश्य था भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करना। ठीक है, तो अब इसमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है? तो वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, कि पूर्ण रूप से स्वतंत्र पूर्वक चुनाव कैसे कराया जाए। हालाँकि राजनीतिक गतिरोध तो दूर करना था, लेकिन पूर्ण रूप से स्वतंत्र जो चुनाव है वो कैसे कराए, ये इसका मकसद नहीं था। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कैबिनेट मिशन से संबंधित ही है। कैबिनेट मिशन के अनुसार सीटों के लिए प्रतिनिधित्व का चुनाव कैसे हुआ, यानी कि जो सीटें बांटी गई उसका चुनाव किस तरह से हुआ। ऑप्शन फर्स्ट, प्रत्येक प्रांत, देशी रियासत एवं रियासतों के समूह को उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटें दे दी गईं। दूसरा, मोटे तौर पर 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट का अनुपात रखा गया। तीसरा, ब्रिटिश सरकार के प्रत्यक्ष शासन वाले प्रांतों को दो सौ बानवे सदस्य, देशी रियासतों को न्यूनतम तेईस नाइन्टी थ्री यानी कि तिरानवे सीटें आवंटित की गईं। तो कैबिनेट मिशन के अनुसार सीटों के प्रतिनिधित्व का चुनाव उपरोक्त सभी तरीके से हुआ था। ठीक है, आइए बच्चों, अभी तक के आपके ये 16 प्रश्न मैंने जो आपको समझाए हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने ऑप्शन भी बनाए हैं, क्वेश्चन का लैंग्वेज भी मैंने अच्छे से सुधारी है, तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। लाइव सेशन अच्छा लग रहा हो तो शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। ठीक है, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 17 की, संविधान सभा। अब देखिए यहाँ पे संविधान सभा से संबंधित प्रश्न होंगे 8-10। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? आपके ऑप्शन है 9 दिसंबर 1946, 15 अगस्त 1947, 11 दिसंबर 1946, 26 जनवरी 1950। तो संविधान सभा की सबसे पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। क्वेश्चन नंबर 18, 11 दिसंबर 1946 को, 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? Option first K M Munshi, doctor Rajendra Prasad, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Bhimrao Ambedkar. तो 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है 19, भारतीय संविधान सभा जो थी इसके प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? के एम मुंशी, जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 20, संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, देखिए दो चीज़ें कंप्लीट होंगी यहाँ पे कि संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान पर हस्ताक्षर किए। एक तो डेट आपको पता चली कब हस्ताक्षर किए थे, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अब आपको सदस्य पता चलेंगे। तो देखिए ऑप्शन फर्स्ट है दो सौ बासठ, सेकंड दो सौ सतासी, थर्ड दो सौ नवासी, फोर्थ दो सौ चौरासी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ दो सौ चौरासी। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अब देखिए यहाँ पे जो है भारत संविधान उधार लिया हुआ सिद्धांतों का एक टोकरा है, उसी से संबंधित पांच छह इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो थे उसका प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? आयरलैंड, ब्रिटिश, अमेरिका या फिर कनाडा। तो इसका राइट आंसर है आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को प्रावधान लिया गया है। सेकेंड ट्वेंटी टू, भारतीय संविधान में ब्रिटिश संविधान से क्या प्रावधान इनमें से नहीं लिया गया? ऑप्शन फर्स्ट, सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला। सेकंड, मौलिक अधिकारों की सूची। थर्ड, कानून के शासन का विचार एवं सरकार का संसदीय स्वरूप। फोर्थ, विधायिका में अध्यक्ष का पद और उनकी कानून निर्माण विधि। तो इसमें से देखिए जो प्रावधान ब्रिटिश संविधान से नहीं लिया गया है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, मौलिक अधिकारों की सूची। अब देखिए इसी से संबंधित एक प्रश्न बन गया कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की सूची का प्रावधान किस देश से लिया गया है? ठीक है, मौलिक अधिकारों की सूची का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से, ब्रिटिश संविधान से, अमेरिका के संविधान से या फिर कनाडा के संविधान से। तो इसका राइट आंसर है भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की सूची अमेरिका के संविधान से ली गई है। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, भारतीय संविधान में संघात्मक सरकार का स्वरूप का जो प्रावधान है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? अमेरिका, आयरलैंड, ब्रिटिश या फिर कनाडा। तो भारत में जो संघात्मक सरकार का स्वरूप का प्रावधान है वो कनाडा के संविधान से लिया गया है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ये प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? अमेरिका, कनाडा, आयरलैंड या फिर ब्रिटिश। तो इसका राइट आंसर है अमेरिका के संविधान से। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी six कहता है कि भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत, ये प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? अमेरिका, फ्रांस, कनाडा या फिर आयरलैंड। तो इसका राइट आंसर है फ्रांस के संविधान से। ठीक है, चलिए अब एक नया प्रश्न स्टार्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इंडोनेशिया का संविधान सरकार के सरकार को कौन-कौन से उत्तरदायित्व सौंपता है? ठीक है, इंडोनेशिया के संविधान के बारे में है। ऑप्शन फर्स्ट, सरकार राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था बनाए और उसका संचालन करे।
सेकंड, सरकार गरीब और अनाथ बच्चों की देखभाल करे। थर्ड, पहला दूसरा सही है। फोर्थ, सरकार पूर्ण रूप से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्य करेगी। तो इंडोनेशिया का संविधान जो है वो सरकार को दो मुख्य दायित्व सौंपता है, ठीक है, पहला और दूसरा इसका राइट आंसर है, यानी कि ऑप्शन थर्ड इसका राइट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दक्षिण अफ्रीका का संविधान, दक्षिण अफ्रीका का संविधान सरकार को कौन-कौन से दायित्व सौंपता है, उत्तरदायित्व सौंपता है? पहला, वह सरकार को पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा देने का उत्तरदायित्व देता है। सेकंड, अन्यायपूर्ण भेदभाव से व्यक्तियों और समूहों को बचाने का प्रयास का उत्तरदायित्व, ठीक है। फिर नीचे है थर्ड, सरकार धीरे-धीरे सभी के लिए पर्याप्त आवास और स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराएगी। और ऑप्शन फोर्थ है उपरोक्त सभी। तो इसका बच्चों जो राइट आंसर होगा, ठीक है, वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, उपरोक्त सभी, यानी कि दक्षिण अफ्रीका का संविधान सरकार को ये तीनों ही उत्तरदायित्व सौंपता है। ठीक है बच्चों, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। अब नेपाल के संविधान से संबंधित तीन प्रश्न यहाँ पे पूछे जाएँगे। पहला प्रश्न है, नेपाल ने प्रथम बार अपना संविधान कब बनाया था? ऑप्शन फर्स्ट है उन्नीस सौ अड़तालीस, बावन, पैंतालीस या फिर नवासी। तो भारत में प्रथम बार अपना संविधान जो था वो उन्नीस सौ अड़तालीस में बनाया था, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, नेपाल में राजतंत्र कब खत्म हुआ था? दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस। तो नेपाल में राजतंत्र जो था वो दो हज़ार आठ में ख़त्म हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, नेपाल ने लोकतांत्रिक संविधान, देखिए नेपाल ने लोकतांत्रिक संविधान कब अपनाया था? दो हज़ार सोलह, उन्नीस, पंद्रह या फिर दो हज़ार। तो इसका राइट आंसर है कि नेपाल ने लोकतांत्रिक संविधान जो था वो दो हज़ार पंद्रह में अपनाया था, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारत के संविधान ने नागरिकता की एक नई अवधारणा प्रस्तुत की है, वह क्या है? ठीक है, पहला ऑप्शन अल्पसंख्यक सुरक्षित होंगे, दूसरा जिससे धार्मिक पहचान का नागरिक अधिकारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, थर्ड अल्पसंख्यकों को आरक्षण दिया जाएगा, ऑप्शन फोर्थ पहला और दूसरा इसके राइट आंसर है। तो भारत के संविधान में नागरिकता की जो नई अवधारणा प्रस्तुत की है उस संबंध में ऑप्शन थर्ड आपका, सॉरी थर्ड नहीं, ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर होगा कि अल्पसंख्यक सुरक्षित होंगे जिससे कि उनकी धार्मिक पहचान और उनके नागरिक अधिकारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए उद्देश्य प्रस्ताव, नेहरू जी के उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में एक प्रश्न है। एक प्रश्न के अंदर ही मैंने सारे प्रश्न इसमें कंप्लीट कर लिए हैं। उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में कौन सा कथन सही है? अब इसमें ये तीनों कथन जो हैं, यानी कि अलग-अलग से तीन प्रश्न भी बन सकते थे और एक भी मैंने बना दिया। देखिए ऑप्शन फर्स्ट, नेहरू जी के द्वारा 1946 में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया, जिसमें संविधान सभा के उद्देश्यों को परिभाषित किया गया। कब किया गया था? 1946 में। किसके द्वारा? नेहरू जी के द्वारा। क्या कहा गया था? संविधान सभा के उद्देश्यों को परिभाषित किया गया। दूसरा, इस प्रस्ताव में संविधान की सभी आकांक्षाओं और मूल्यों को समाहित किया गया था। तीसरा, इसी प्रस्ताव को आधार, सॉरी यहाँ पे इसको मैं काटता हूँ पहले, हाँ, इसी प्रस्ताव के आधार पर हमारे संविधान में समानता, स्वतंत्रता, लोकतंत्र, संप्रभुता और सर्वजीनन, सॉरी सर्वजीवन है, सर्वजीवन है यहाँ पे, सर्वजीवन पहचान जैसी प्रतिबद्धता को बुनियादी संस्थागत स्वरूप दिया गया और उपरोक्त सभी। तो उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में ये जो चारों तीनों ही कथन यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है, ये तीनों ही कथन उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में सही हैं। तो ऑप्शन फोर्थ उपरोक्त सभी, ये आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए question number thirty four, thirty four के बाद एक और प्रश्न होगा थर्टी फाइव, देन आपकी ये वीडियो खत्म हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कहता है संविधान सभा में हुए मतभेदों में कौन सा इनमें से शामिल नहीं है? पहला, भारत में शासन प्रणाली, सॉरी भारत में जो शासन प्रणाली है वो केंद्रीकृत होनी चाहिए या विकेंद्रीकृत, राज्यों के बीच संबंध कैसे होने चाहिए। सेकंड, न्यायपालिका की क्या-क्या शक्तियाँ होनी चाहिए। तीसरा, क्या संविधान को संपत्ति के अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए। और उपरोक्त सभी। तो संविधान सभा में हुए मतभेदों में उपरोक्त सभी मतभेद सम्मिलित हैं, तो ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर है। सबसे आखिरी प्रश्न बचता है हमारा, संविधान का ऐसा कौन सा प्रावधान है जो बिना किसी वाद विवाद के पास हो गया? ठीक है, ऐसा कौन सा प्रावधान है जो बिना किसी वाद विवाद के भी पास हो गया? मौलिक अधिकार, बहुत विवाद चला था। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो बहुत विवाद चला था। ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर है। संविधान का ऐसा वह प्रावधान जो कि बिना किसी वाद विवाद के पास हो गया, वह है ऑप्शन नंबर थर्ड, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, जिसके तहत ये कहा गया भारत के किसी भी नागरिक को, चाहे वो जाति धर्म किसी भी आधार पर अलग हो, उससे जो भी 21 वर्ष की आयु का होगा वह अपने सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का उपयोग कर सकेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे ये thirty five important MCQ complete हो गए। आशा करता हूँ बच्चों आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आज का लाइव सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर जरूर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस चैप्टर से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर के बारे में जान सकें। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। Jai Hind, वंदे मातरम।